हालो एन वेलकम प्रेंट्स पाइथन सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज के वीडियो पाइथन की है और पाइथन में डबल इन्टेट कोड्स, सिंगल इन्टेट कोड्स और टिपल इन्टेट कोड्स इसमें बड़ी कन्फ्यूजन आ रही है तो अब पढ़ाते थे हम तो अब तो लॉकडाउन है और कोरोना मा हमारे इतनी तेजी से फैल रही है तो अभी इन्सिट्यूट पर कोचिंग पर केज़े को बुला नहीं रहा हूँ तो उन्हीं का वाट्स आप आया था तो उन्होंने पूछा था तो चलिए यह देखते हैं यहां से न्यू फाइल ले लेता हूँ और ए इसी कॉल टू यहां पर क्या लिख रहा हूँ ध्यान दीजेगा यहां पर डबल इंटेट कोड्स लगा रहा हूँ यहां पर लिखा सूरज सर यह लिख दिया ठीक है और फिर आगे भी हमें लिखना है तो यहां पर क्या करता हूँ डबल इंटेट कोड्स में लिख देता हूँ दशाइन इन इंस्टी ठीक है और इसको क्लोज कर देता हूँ तो अभी इस कंडिशन में आपको दिक्कत कहां पेश आएगी कि देखिए पहले हमने लगा दिया सिंगल इंटेट कोड्स और उसे बंद नहीं किया अगर मैं इसको बंद भी कर देता हूँ यहां पर ठीक है तो इस कंडिशन में यह जो सिंगल इंटेट कोड्स है इसको हम यहां पर क्लोज कर सकते है ठीक है मैं आपको दिखा भी देता हूँ इसको अगर मैं सेप करता हूँ और यहां पर देखिए यहां पर प्रेंट करवाता हूँ प्रेंट ए ठीक है तो यह देखिये, यहां से save किया यहां पर जाकरके और एक नाम देकरके dot py से इसे save कर लेता हूँ यह save कर लिया आप देखिए इसमें error आएगी यह देखिए यहां पर गया तो यहां पर एक error आगई हमारे पास आप देख सकते हैं कि यहां पर हमने Singulated Quartz लगाया है फिर यहां Double Ented Quartz लगा दिया है और फिर Double Ented Quartz close कर दिया है हम सिर्फ इतना करें कि यहां पर Single Ented Quartz open है और यहां पर इसे close कर देते हैं ठीक है और सिर्फ The Shine को ही हम Double Ented Quartz में रखते हैं तो भी ये हमारा program चलेगा और जो हम print करवाना चाहते हैं वो print भी हो जाएगा तो ये देख सकते हैं आप कि जैसे हमने चाहा था print करवाना वो असानी के साथ print हो रहा है आप triple in noted course की बात कर लेते हैं या फिर ये जो double in noted course है इसको हम आगे भी लगा सकते हैं जैसे की आप देख सकते हैं ये single in noted course मैं हटा रहा हूँ ये जो है ना इसको हटा दिया मैंने और इसको मैंने आगे लगा दिया ठीक है और यह सूरत सर तक लगाया इसे और यहां पर close कर दिया ठीक है और यह जो Russell Quartz है इसको यहां से लगारा हूँ यह देखे ठीक है तो यह सब कुछ होकियों हो गया सब कुछ सही है अब यह single restricted Quartz है तो single grounded Quartz यहां से लगाया और यहां पर खतम तो अब इसको अगर print करवाते हैं, यहाँ पे देखिए, इसको save किया, और फिर इसको print करवाया, तो अब ही देखेंगे कि यह भी print होकर हमारे सामने आ जाएगा, बहुत ही असानी के साथ, अब triple inverted quotes की बात कर लेते हैं, यहाँ पे आएंगे, और इन सब को पहले हटा लेता हू यह हटा लिया हमने, फिर इसको भी हटा देता हूँ, और फिर यह जो single inverted quotes लगाया, इसको भी हटा देता हूँ, ठीक है, और फिर इसको भी हटा देता हूँ, यह हो गया, अब यहाँ पे देख सकते हैं, double inverted quotes है, इसे मैं triple inverted quotes में convert करता हूँ, एक, दो, तीन, यह देख सकते है यह triple edit quotes है और अगर मैं यहाँ पर इसको close कर देता हूँ तो यहाँ पर इसको save करता हूँ अभी अब इसको run करवाया तो यह देखिए पूरा का पूरा run हो गया ठीक है देख सकते हैं आप अगर बीच में the shine को हाँ रखना चाहते हैं यहाँ पर एक और फिर यहाँ पर एक लगा देते हैं तो यहाँ पर यह single edit quotes में आएगा ठीक है और बाकी की चीज़े print हो कराएंगी देखिए यह देखिए यहाँ पर देख रहा है यह single edit quotes में आ रहा है ठीक है तो ये इस तरीके से हम इसका use कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ कि आरियन आपके बाद समझ में आ गई होगी और भी कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं Thank you for watching this video